नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंखरना हुए उप्रेटिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे महिलाओं की उस समस्या के विशे में, जो की महिलाओं के लिए बहुत पेंफुल होती है क्योंकि ये समस्या होने पे उनको सर्जिकल प्रोसेस से भी गुजरना पड़ता है अक्सर और यहाँ उनका समान जो वैवाहिक जीवन होता है उसके बात का जो परिवार को बढ़ाने के लिए बच्चे वाला विशे होता है उसको भी यहा रोगता है और उनको मासिक और सारीरिक और आर्थिक तीनो रूप से पूरे परिवार को तोड़ देता है, परिशान कर देता है, उथल पुथल पैदा कर देता है आज हम बात करेंगे endometriosis के बारे में endometriosis जो की आजकल हर्मोनल चेंज के कारण तमाम महिलाओं को हो रहा है और महिलाओं इस से बहुत परिशान है और डॉक्टरों के चक्कर काटने पर मजबूर है हम आपको बताएंगे इंडोमिट्रियोसिस को ठीक करने की होमियोपैथी में दसकारगर दमाएं वहाद दमाएं जो आपको इस समस्या से बाहर निकाल देंगी आपके वयवाहिक जीवन की जो खुशी है उसको वापस ला देंगी आपकी जो समाज में एक हीन भावना आपके अपने अंदर और समाज की आपके प्रती हो रही है उसको बाहाग खतम कर देंगी और आपको एक ससक्त महिला के रूप में समाज में इस्तापित कर देगी बात करते हैं बताते हैं आपको endometriosis को ठीक करने की दसकारगर होमेपेथिक दमाओं के विशे में उससे पहले आपको बता दे endometriosis होता क्या है endometriosis जो है वहाँ आपका उस टिशू की uterus के बाहर ग्रोथ है जो की uterus में होना चाहिए जो आपका बच्चेदानी होती है uterus होती है उसको एक टिशू line करता है वहाँ टिशू होता है endometrium membrane endometrium जब जो है यहाँ जो tissue होता है endometrium tissue यहाँ जो है आपकी uterus की जगा विभिन कार्णो से जो की मैं भी आपको बताऊंगा विभिन कार्णो से वहाँ uterus के बाहर fallopian tube में या ovary में growth करने लगता है तो उसको endometriosis कहते है यहाँ tissue growth करके fallopian tube को block कर देता है और आपका pregnancy में दिक्कत लाता है यही endometriosis होती है अब बात कर लेते हैं endometriosis के symptoms के विशह में endometriosis में तमाम symptom होते हैं जो आपको indicate कर देंगे कि कही न कहीं कुछ गरबढ़ है वहाँ symptom जैसे कि सबसे important symptom होता है आपके periods irregular हो जाते हैं कभी कभी बहुत profound हो जाते है तूसरा symptom इसका होता है endometriosis का आपके painful periods होते हैं periods में बहुत होता है यानि वह irregular हो गया उनमें पेन बहुत हो गया फिर एक symptom होता है कि आपका जो intercourse होता है वहाँ painful हो जाता है जब आपके painful intercourse हो जाए तो आप समझ दे कि हो सकता है endometriosis की दिक्कत की संभावता हो फिर endometriosis अपने साथ लाता है infertility को आपको infertility हो जाती क्योंकि जो ovary से egg release होता है वह फलोपियन ट्यूप से होता हुआ फटिलाइस होता हुआ यूटरस भी नहीं जा पाता पीछ में जो endometriosis टिशू है वह आपके फलोपियन ट्यूप को ब्लॉक कर चुका होता है तो यहां कुछ symptom होते है आपके जो lower abdomen है उसमें gurgling होने लगती cramps आने लगते है पेन होने लगता है तो यहां सब symptom है आपके endometriosis के अगर यहां symptom आप में पाई जाए तो आप समझ लें कि आपको शायद endometriosis हो गया है एक ultrasound से वो detect हो जाएगा और आपके सामने यहां तक लिए आ सकता आ जाएगा अब बात कर लेते हैं causes की कि आखिर endometriosis क्यों हो जाता है endometriosis होने के तमाम कारण है पहला कारण है retrograde menstruation retrograde menstruation वहाँ स्थिती होती है कि जब आपका जो menstrual flow होता है menstrual blood होता है वहाँ शरीर के बाहर जाने के बजाए वापस आपके pelvic cavity में आ जाता है वो अपने साथ endometrium tissue लाता है और वहाँ endometrium tissue जना जगा pelvic cavity में stick होके वहाँ पे growth सुरू कर देते हैं और आपके endometriosis का cause बनते हैं इसका दूसरा कारण है एक theory कहती है कि जो आपके peritonial cells होते है जो आपके abdomen में cells होते है वहाँ immune system के derangement के कारण endometrial cells में बदल जाते हैं इसको induction theory कहते हैं यहाँ एक theory है जो कि responsible कुछ लोग कहते हैं कि endometriosis के लिए है कि जब आपके peritonial cells जो होते हैं जो peritonium में cells होते हैं के abdominal cavity को outline करते हैं वहाँ immune response के कारण वहाँ जो है वहाँ endometrial cells में बदल गई तो यहाँ भी आपका endometriosis का इसको सकते हैं फिर एक तीसी condition आती है कि जब आपके जो embryonic cells होते हैं embryo के cells होते हैं वहाँ estrogen hormone के कारण peritonial इसमें endometrial cells में बदल जाए responsible होती है फिर एक condition होती है कि कभी-कभी आप cigerian से undergone हुए किसी cigerian से आप undergone हुए c surgery आपकी हुई abdomen में और उसके बाद जो वहाँ tissue निकालते हैं वकद कुछ tissue के fragments अंदर इधर बदर displaced होके pelvic cavity में आपके रह गए और जब वो रह गए वो वहाँ पर ही stick करके आपके वाल्स से internal growth करने लगे तो वहाँ भी एक condition होती है जब आपके endometriosis हो सकता है और endometrium cells uterine cavity के बाहर grow कर सकते हैं इसके अलावा autoimmune disorder तो हई है जब आपका body immunity disturbed हो गई तो आपको endometriosis हो सकता है लेकिन आप घबड़ाएं न अगर आपको endometriosis है आपको एक तकलीफ है तो उसकी दवा भी है और homeopathy ministry दूप से endometriosis को ठीक करने की बहुत कारगर दवाएं है हम आपको बताएंगे इसकी 10 कारगर homeopathy दवाओं के बारे में लेकिन दवाएं बताने से पहले हम आपको बता दें कि यहां self-medication में दवाएं ना करें क्योंकि endometriosis एक गंभीर विशह है किसी डॉक्टर की सलह लेकि उसके prescribe करा के ही दवा ले यह अपने आप दवा ना ले क्योंकि जो दवाएं फाइदा करती है वो कभी-कभी नुकसान भी कर सकती है चलते हैं सफर पर आपको बताते हैं आपको इस समस्या से निकालने की दस कारगर homeopathic दवाओं के विशह में सबसे important condition जो endometriosis में आती है वहाई painful periods याणी dysmenoria की आपके periods बहुत painful हैं और आपको वहाद अखलीफ पहुचा रहे हैं तो अगर यहाँ condition आपके है कि आपके painful periods है और आपके endometriosis है उसको ठीक करने की homeopathic में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है जैन्थोजाइलम और सिमिसिशूगा या दोनों दवाएं बहुत कारगर दवाएं हैं जो आपके dysmenoria को endometriosis में होने वाले dysmenoria को खत्प कर देंगी और आपके इस syndrome को ठीक करके endometriosis को भी ठीक कर देंगी इसमें जैन्थोजाइलम बहुत कारगर दवा है homeopathic में dysmenoria के कारण होने वाले periods को रोपने की जब आपके extreme level का pain हो रहा हो और वहाँ pain आपके पैरों तक जा रहा हो वहाँ अगर condition आप में हो रहेगी पैर कटे कटे से लग रहे हैं और इतना pain होता है periods के दोरान तो निश्चित दूर्प से आपके endometriosis को ठीक करने की दवा जैन्थोजाइलम है आप जैन्थोजाइलम 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले सकती हैं यहाँ दवा लेने पर आपको endometriosis से निचात मिलने में बहुत विदा होगी शायद यह है आपका endometriosis को ठर्प करने का एक सशक्त माध्यम बने तो उसी दवा इसी कंडिशन में साथ यह सीमिसी फ्यूगा है आप सीमिसी फ्यूगा 200 दो दो बून दिन में तीन बार ले सकती हैं endometriosis की कंडिशन में जब आपके endometriosis हो period में बहुत पेन हो और आपके back में बहुत पेन हो फिर एक condition आती है कि आपको intercourse में बहुत पेन होता हो यहां एक endometriosis की बहुत important condition है बहुत important symptom है कि intercourse के दोरान पेन होता हो तो अगर आपके painful intercourse हो रहा है due to endometriosis तो इसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दबा है platina आप platinum metallicum 30 power में दो दो पून दिन में तीन बार ले सकती है इससे आपका जो intercourse के दोरान का पेन है वहाँ भी खतम हो जाएगा और आपका endometriosis का बिमारी भी ठीक हो जाएगा एक condition endometriosis में आती है कि जब आपके हर समय पेट के निशले हिस्टे में पेन बना है आपके pelvic region में पेन बना है तो उस इस्थिती को ठीक करने की और उस इस्थिती में endometriosis को ठीक करने की होमियोपेटी में बहुत कारगर दवाएं हैं यह तीन दवाएं हैं पहली दवाएं सबाइना दूसरी दवाएं सीपिया और तीसी दवाएं पलसेटिला यह तीनों दवाएं बहुत कारगर दवाएं हैं जो आपके यह जो पेन हो रहाएं इसको खतम कर देंगी पहली वीक रिजन में जो हर समय बना रहता है endometriosis के कारण पहली दवाएं संकला की हैं सबाइना सबाइना 1 EMPOWER के तीन खुराग 55 मिट के फासले पर आप वीकली ले सकती हैं कि अगर आपके लेबर लाइक पेन हो रहा हो इतना पेन हो रहा हो जित्ता कि एक डिलिवरी के टाइम पर लेबर के टाइम पर होता है तो उस सिस्थिती को ठीक करने की होगियो पैती में बहुत कारगर दबा है सबाइना सबाइना 1 EMP आप तीन खुराग 55 मिट के फासले पर ले ले आप देखेंगे कि आपको आराम मिल गया दूसरी दबा इसी संटला की सीप्या है सीप्या 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार आप उस कंडिशन में ले सकती है कि जब आपके बहुत जादा पेन हो रहा हो पैल्विक रीजन में और लग रहा हो यूटरस बहार आ जाएगा प्रोलैस ओफ यूटरस हो रहा हो बेरिंग डाउन सेंसेशन हो रहा हो आपका मन बहुत दुखी रहता हो आपको बात बात पर रोना आ जाता हो और आपका एंडोमेट्रियोसिस के कारण आपके पेल्विक रीजन में पेन हो उस कंडिशन में सीप्या आपके लिए बहुत अच्छा विकल्प है इसको आप एक बाट लेके देख सकते हैं शायद यह आपको दिकतों से निकाल दे तीसी रवाय इसी स्टितियों की साथ यह पल्सेटिला है पल्सेटिला का मरीच बहुत सेंसिटीव होता है अकेले रहना उसे पसंद नहीं होता प्यास उसे लगती नहीं है पानी बहुत कम पीता है और वास सेंसिटीव होता है और एंडोमीट्रियॉसिस के कारण तकलीफ से रात भर वो करवटे बदलता रहता है अगर यहां कंडिशन आपको अपने में दिखती हो तो इस कंडिशन में होमेपैथी में आपके कि endometriosis को ठीक करने की सबसे का अधरदवा पलसेटिला नाइगरा है आप पलसेटिला 30 पावज में दो दोगून ले सकती हैं यहां आपको endometriosis से निचात देदेगी फिर यह condition आती है endometriosis में जब आपको endometriosis होता है और आपके hips में बहुत पेन होता है तो अगर आपके endometriosis है और आपके hips में बहुत pain हो रहा है इतना pain हो रहा है कि लग रहा है बिखर जाएंगे टुकडों में तो उस इस्तिती को हमयोपैती में दूर करने की बहुत कंडी अच्छी दवा है और endometriosis को भी उस condition को ठीक करने की बहुत अच्छी दवा है और दवा जो symptom आपका endometriosis और यहाँ जो symptom है दोनों बाते ठीक हो जाएंगी ट्राइलियम पेटुक्नम के माधियम से फिर एक condition आ सकती है endometriosis में किसी patient को कि उसके जो है वहाँ digestion की भी समस्य और साथ में endometriosis की है यानि उनका जो है वो rectal region में भी pain और तकलीशें बनी हुई है और साथ में उनको endometriosis है अगर यहाँ इस चिती आप अपने में देखें तो इसकी तीन कारगर बहुत हुमेपैटिक दवा है पहली दवा है नक्स फोमिका दूसरी दवा है अमोनियम म्यूर और तीसी दवा है लेकैसिस यहाँ तीनों दवा बहुत कारगर है आपके rectal symptom को ठीक करने में जब rectal symptom के साथ आपको endometriosis हो नक्स फोमिका बहुत कारगर दवा है जब आपका पेट का disorder हो रहा हो आपको food disagree ना कर रहा हो और आप digestion से परिशाद उस इस्तिती में नक्स फोमिका आपको काम करेगी और अमोनियम म्यूर आपको काम करेगी जबकि आपके स्टूल में blood आ रहा है जब आपके mensis होता है तो mensis के साथ अगर आपके स्टूल में blood आ रहा है तो उसको ठीक करने की हुमिका पेटी में बहुत कारगर दवा अमोनियम म्यूर है यह आपको पुरी तरह से ठीक कर देगी और तीसी दवा इसी की है leikasis leikasis उसे स्टी में बहुत पेन हो रहा है आएक तो आपके mensis हारा endometeosis की करना और आपके रिक्टर में बहुत पेन हो रहा है तो अगर यहां दोनों सिंट्रम आपको को रिलेट करें तो हमें पैटी में इसको ठीक करने की निश्चित रूप से बहुत कारगर दवा leikasis है आप इसकी 1-2-3 कुर में भी हुई जा रही है मतलब कि महीने के बीच में हुई जा रही है पूरा महीना गया नहीं और बीच में ब्लीडिंग हो जाती है बीच में स्पॉट आ जाती है अगर यहां कंडिशन आपके है और आपको endometeosis है तो endometeosis और यह bleeding between the mensis rate के आपको ठीक करने की होमियोपैथ में बहुत कारगर दवाए थैस्पी बुर्सा पेक्टोरिस आप थैस्पी बुर्सा पेक्टोरिस थी एक्स पावर की दो दो टेबलेट इतमें तीर बार ले लें आप देखेंगे कि आपका पीरियट भी सही हो गया आपका बीच महीने के बीच में आपको bleeding नहीं हुई और आपका endometriosis भी ठीक हो गया फिर endometriosis में एक condition आती है कि आपको endometriosis है और साथ में आपको urinary troubles होने लगे तो अगर endometriosis है और साथ में urinary troubles हो रहे हैं तो उसको उनमपैती में ठीक करने की दो बहुत कारगर दबा हैं पहली दबा है सीपिया और दूसी दबा है नेंटर एंथी दबा है यूरियनेसेन की urgency बहुत ज्यादा होती है या पेशब को रोक नहीं सकते है और आपको पेशाब जाना ही जाना है तो अगर यहाँ kund Land Connect Time हो घ restaurants को Unend बुन किसमें तीन बार ले ले आप देखेंगे कि आपका एंडोमेटियोसिस भी ठीक हो गया और आपका जो सड़े नर्जेंसी टू यूरीनेट है यहाँ भी खतम हो गया दूसी दवा इसी से अंकला की कारगर दवा है नाट्रम्यूर नाट्रम्यूर वन येम पावर में तीन खुराग पचपच मिनट के फासले पर उस समय बहुत आपके काम आ सकती है कि जब आपके एंडोमेटियोसिस हो और साथ में आपके यूरीन से ब्लड आ रहा हो पीड के द मेटियोसिस को ठीक करने की बहुत कारगर दवा नेट्रम्यूर वन येम है आप इसका तीन खुराग पचपचपच नेट के फासले पर वीकली लेके लाग पा सकती है ये साथियों कोई दवाएं थी आपके एंडोमेटियोसिस की समस्या से आपको निजाद दिलाने के लिए निश्चित रूप से दवाएं बहुत कारगर हैं लेकिन मैं आपसे कहना चाहूंगा कि कोई भी दवा बिना किसी कुसल चिकिसर के प्रिस्किप्शन के ना लें क्योंकि यहां सब बिमारिया गंभीर विशाय होते हैं और हो सकता है जो दवा हम बता रहे हों यहां दवा ना मैच करें आपको किसी और दवा की आवश्क्ता हो उसी स्थिति में आपको किसी डॉक्टर से राय बिना दवा लेना भारी पड़ सकता है अगर आपके मन में कोई कोई हो तो आप यूटूब के नोटिफिकेशन पैनल में अपने कुस्चिन को लिख सकती हैं या फिर हमा प्रयास रहेगा आपको संतोर जनक और कारकर जवाब दे सकें अगर आपको हमारा यहाँ प्रयास पसंद आया हो इससे कुछ मदद मिली हो आपको तो आप इस वीडियो को लाइक करिएगा इस वीडियो को शियर करिएगा अपने चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल बटन दबाकर सबसे पहले सबसे निया वीडियो पाती रहेगा आपका इती देर हमारे साथ रहने के लिए साथ देने के लिए बहुत-बहुत आभाड, बहुत-बहुत साधुआत, बहुत-बहुत धन्यवाद कर दो